ग्राम सेपुरा माल के वार्ड नमबर पांच में रहने वाला दितिया वल्द जलिया पिछले 25 वर्सों से इस गाउं में रह रहा है उसमें उसे उस जगे का पट्टा ना मिलके जिस पे वो अभी काविज है एसी जगे का पट्टा दिया गया जो की बहुत ही जादा पथरी ली और उपजायू नहीं है इस गाउं के जिसमें की देड़ सो लोग परिवार आज निवास कर रहे हैं और इस परिवारियों में से 25 किसान ऐसे हैं जिनके पास इसी प्रकार के पट्टे हैं जो की दूसरी जगे के मिलने के कारण इनको खेती करने में भी परेशानी आ रही है निवार आप लोग वहां से क्यों आया है वहां पराशान ज्यादा करते मारमूर के भगाते तो कौन भगाता था वहां पर भड़ी जाल से हमें जाड़ काटाथ काटाथ हूं जमीन बनाई अब हमारे पास तो पांसे कड़ है और पट्टा कितनी जमीन का है तो आप क्या चाहते हैं और दूसरी जगांत जगा मिलो है पट्टो जहां कर रहे हुता ही तो आप क्या चाहते हैं अब बनाएंगे हम और तेसे लड़ा होंदे हैं पांसो रुपिया का जरीबान भर दिया और दूसरी हम बता रहे हैं कि जरीबान हमारे रशीद भी है और हम जो कर रहे हैं वो इसा हैं उनसे हम दूसरी जगा नहीं जएंगे भी गाओं के डेड़ सो लोगों में से 25 किसान ये चाहते हैं कि उनको जिस जमीन पे आज काविज हैं उन्हें उस जमीन का ही पट्टा दिया जाए और उस पथरी ली जगए का पट्टा वो नहीं चाहते जो की उपजाव नहीं है खेती के लाइक नहीं इस समस्या पे बदलाओ हो और इन 25 किसानों को जिनको गलत पट्टा दिया गया है जिसका खसरा नमबर ठीक नहीं है उसमें सुधार किया जाए इसमें बदलाओ के लिए जो अधिकारी है ब्लोग बटिया गड़ के वो है असोक सेंजी जिनका फोन नमबर है इकानवे उन्यास सब्सक्राइब के लिए मेरी अपील है सभी समस्या से प्रभावित लोगों से कि अधिकारियों को फोन करें और अपना दवाव बनाए मैं आर्तिवाल में बटिया गड़ जिलादा मौमाद प्रदेश से इंडिया अनहट के लिए झाल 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 झाल